नमस्ते दोस्तों मेरा नाम शेशराज है और मैं एक शराबी हूँ हाई शेशराज भाई हाई हाई सभी को नमस्कार बगवान की असीम कुरुपा है अल्कोलिक्स अनॉनिमस का साथ है आप सभी भाईयों की मदद है यही वज़े है दोस्तों आज भी शराब के भूत दूर हूँ और एक अच्छी और संतुलिक जिन्दगी जिनने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों हेल्पिंग हैंड गूर्प का मैं बहुत बहुत आबारी हूँ जिनोंने आज मेरे सत्रवे प्रापर डेपर अपने अनुभोस आजा करने का मुझे आज मौका दिया आज मेरे ग्रेटिट दे का करेबरेशन रखा और जो टॉपिक दिया है दोस्तों ग्रेटिटूड इन एक्षन कुरुती में कुरुत अधनता या आभार मनना जिन्दकी की बहुत सारी चीजे जो मैंने कभी इसके पहले सुनी नहीं थी ना समझी ती वह भी यहाँ पर दोस्तों मुझे सिखने का मौका मिला और इसलिए दोस्तों मेरे इश्वर का अल्कोहॉलिक सेनॉनिमस के को फाउंडर का ओल्टाइमरों का और यह पूरी जो फेलोशिप है दोस्तों आज इन सब का मैं अपना आभार मानता हूँ दोस्तों आप सब लोगों की बदोलती दोस्तों मैं आज शराब से दूर हूँ जिंदा हूँ और एक सही में जो मैंने कभी उम्मिद नहीं किया था इतनी अच्छी जिंदगी आज मैं जी पा रहा हूँ दोस्तों एक रॉक बटम अलकोहोलिक का मेरा जीवन रहा पूरी तरीके से तभा हुआ हूँ और सबस्त हुआ भैंकर्स टाइप का शराब ऐसा जीवन का कोई भी फ्रेंट नहीं बचाता दोस्तों की जिसको मैं बोल सकता हूँ कि वो ठीक था मांतिक, शारिरी, आर्थी, सामाजी, अध्यात्मिक हर साइंस के कही तो भी मैं पूरी तरीके से तूट-फूट कुए था और सबसे बड़ी बात कि आखरी के हाला कैसे कि कि मैं रोख रहा था बड़ी ही खराब हाला थे पिल्कुल हड्डियों का ढाचा एक सरकारी हॉस्पिटल में भरती हुआ तो डक्टरों ने बताया कि टीवी हो गई एक पाउसे हलका सा लंगड़ा पन टाइप आगया था चलने ही पा रहा था यह भगवान की रूपा है दोस्तों कि मैं उस बीमारी में बढ़ गया वरना दिखने वालों ने तो बोल दिया तक कि अब यह ज़्यादा दिन का मेहमान नहीं है और मैं खुद भी उस वक ठाना था जब मैं बेट पे पड़े रहता था चलो भी अब जो हो गया तो हो गया अब यहां से एक नहीं जिंदगी शुरू करेंगे मगर तब नहीं मालूम था दोस्तों कि मैं एक अल्पहोलिजम नाम की बहुत ही रहनकर बीमारी का शिकार है एक ऐसी बीमारी जो मेरे मन को, मेरे शरीर को मेरी भावनाओ को, मेरी आत्मा को आत्मा यहने मेरा घस्ति मतो मेरी परस्नालीटी को लगी हुई है मेरा प्रॉब्लेम तिर्फ शराब नहीं है शराब तो प्रॉब्लेम था ही शराब तो विल्कुल मौत के घाट उतार रही थी मेरा मन शरीद उसका आधी हो गया था मगर सिर्फ शरा भी मेरा प्रॉब्लम अलकोहल के साथ में कई तो भी मेरा इज़म मेरी सोच, मेरी विचार करने की पंदगती यह सारी चीजें जोड़ी हुई है और इसलिए यह तो बिमारी है एक कनिंग डेफलिंग पावरफुल डिजीज है चतूर, चाला, घंबे डालने वाली चक्मा देने वाली, शक्तिशाली बीमारी और उसका नजारा मैं यह में आने के पहले ही देच चुका था तो 2003 में जब मैं उस लंबी बीमारी से उठा और मैंने खुद भी कमिट किया था कि नहीं इसके बाद डारू नहीं पियूँगा एक नहीं जिन्दगी मैं शुरू करूँगा मगर दोस्तो शराब जब सामने में आई गैरा मैंने के बाद तो ना ना करते करते कैसे मैं फिर दोबारा शराब का पहला उठा लिया फिर ब्लेक आउत में जा रहा हूँ वैसे तो भी गिरते पड़ते घर में आ रहा हूँ घर के लोग पूरी तरीके से संग आ गये तो इन भयानक परफिशियों में मैं यह में आया था सादी नहीं होई थी सादी होने के कोई चांस नहीं थे एक अच्छे व्योसाय में था, मगर वाँ दारू की पॉर्टल नहीं लेकर गया था, तो मेरा जो काम धंदा है, वो शुरू होने के पहले ही खतम हो गया था, करजे थे, बहुत कम करजे थे, लेकिन उस वक्त मेरी हालत नहीं थी, उसको शुक्ता करने की, नांसिकता खराब हो करता है कि ने, यार, मेरी शुरू बढ़ हो जाए, मगर दोस्तों, वो पावर ही मेरा अंदर नहीं बचाता है, जिस विल्पावर के जारी हे, इंसान बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन मेरे जैसा अल्कोहलिक दारू के सामने में पुरी तरीके से हजबल हो जाता है, पावर ल के पी जाता है तो यह अस्तवस्ता मेरी जीवन की थी hopeless condition of body and mind जिसको कहते है डॉक्टर विल्यम सिल्कवर्ड और जो भी psychiatrics लोग है कि मन और शरीर से पुरी तरीके से एक निराशा जनक अवस्ता तो ऐसी निराशा जनक अवस्ता में आखरी के दिन मेरे चल रहे हैं कोई रास अगर बाद में भूले सब पता चलेगा पूले सब निकलेगा और मेरे को कुछ सुझ नहीं रहा एक सरकारी अस्पातल के सक्केट्रिक के पास में गया वह दवाईया देता था और बुलता ता डारू मत किना और मैं फिर वही प्रॉब्लिम लेके जारू पीके ही उसके दरवाजे बंध हो जाते हैं तो इश्वर कई तो भी एक रास्ता हमारे लिए एक दरवाजा खुला चोड़ता है वो दरवाजा मेरे लिए कुछ साल पहले भी खुला था दो हजार साथ के पहले लेकिन शायद दोस्तों उस वक्त वो घड़ी आने की थी मगर दो हजार साथ अगस्त में वो दोबारा मुझे एक मौका मिला और एक अलकॉहलिक जो मेरा दोस्त था एक ही इलाके में हम रहते थे तो दो मेने से शराफ से दूर थे कुछ दिन तो मैंने उनकी बातों को उतना importance नहीं दिया, मुझे भरोसा नहीं हुआ, लेकिन मेरा जो दोस्त था, वो मेरी लिए साक्षा तुदारन था, यार ये आजमी दारू से जूर रह सकता है, तो मैं भी रह सकता हूँ, जाकर तो देख लेते हैं, क्या होता है इस मिटि ज्वाइन की, और बस दोस्तों, वो पहले ही मिटिंग ने मेरे साथ में वो मिरेकल किया, कि उसके बाद में आज तक इन 17 तालों में मुझे फिर दोबारा पलट कर देखने की आउसकता नहीं परी, ये ग्रेस वाड है, ये इश्वर ये कूपा है दो, वरना इन 17 तालों में मैंने अंगिनत लोगों को A के दरवाजे में आने के पहले ही उसको रिजेक्ट करते हुए दिखा हैं, कई लोगों को हमने मैसेज दिया, ट्वाले स्टिमिंग की, पढ़े लिखे, अनपढ़, अमीर, गरी, हर तरीके के लोग, बहुत लोग A के दरवाजे तक ही नहीं आए और उनमें से भी बहुत लोग जो दरवाजे तक आये, तो उसमें से कई लोग दोस्तो A में तिक नहीं पाएं, कई मेरे करीबी जो दोस्त है, वो आज इस दुनिया में नहीं है, आज वो सब याद आते हैं, और मैं अपने इश्वर के प्रती, इस प्रोग्राम के प्रती, बहुत आभारी हो जाता हूँ, ति इश्वर मेरे लिए ही ऐसी क्या विशिश व्योस्ता थी, कि मैं यहां रुख गया, मेरे जिंदगी पज़ गई, और जब एमें कैसे हैं, दोस्तों, वो यह चोजन प्रोपल आप गॉर्ड, हम भगवान के चुने हुए लोग है, यह करना चाते हैं, मगर दोस्तों, उनको रास्ता नहीं मालूम, उनको ए का पता नहीं मालूम, कई बार तो मैं देखता हूँ कि जहां ए का गुरूप चलता है, उसके फिक पीशे में रहने वाले लोगों को नहीं पता होता, ए में जहां मैं बिटिंगे करता हूँ, वहां पर दोस्तों, मेरे A में आने के पहले से वो गुरूप चल रहे हैं, दर्जनों बार में उस रास्ते से गया होगा, कई बार बोस्तर भी पड़ा होगा, वगर दोस्तों, उस वक्त कभी ऐसा सुझा नहीं, चलो यार यह दारूप फोलनी की जगह है, तो यहां जाना सही है, तो यह एक grace of God है दोस्तों, हम इश्वर के सुने हुए लोग है, यह message इश्वर यह है, यह सब को नहीं मिलता, और जिसको मिल भी जाता है, वो इसको तिका के पितना रखता है, यह भी चीजे माहिक है रखती है, आज मैं बोल सकता हूँ दोस्तों, कि यह जो मेरा जीवन है, यह जादी हो जाएगी, मैं A में आया कब मैं कुवारा आया था, 24 साल की उमर हो गई, बागी सब दोस्त भाईयों की शादी आ हो गई थी, सिकल हो गई थे, और मुझे ताने मारते थे, अब इसकी शादी कभ होगी, और बेवड़ेपन में भी मैं ललकिया दिखने जाता था, त मेरे जाने के पहले ही मेरी ख़बर पोच जाते है, तो कई बार मैं ये क्या है, मैं आने के पहले भी में रिजेक्ट हो गई थे, तो शादी होना तो विल्कुल इंपॉसिबल था, आज दो बच्चे है, आज मेरा काम धन्दा जो पूरा खराब हो चुका था, मेरा आज काम इतनी अच्छी बहतरी जिन्दे की आज में जी रहा हूँ, तो ये दोस्तो इस ए की बदोलत और मेरे इश्वर की बदोलत, आज पल-पल मेरा ये आभार कुट-फुक के निकलता है दोस्तो, मगर अलकोहोलिक थानॉनिमस की मिटिंग में आने के बाद ही आभार क्या होता है ग्रेटिटूट किस चिडिया का नाम हो, ये कैसे प्रकष किया जाए, इसके तरीके क्या है, ये सारी चीजे भी ए में आने के बाद ही सिखने को में पहले वो जीवन नहीं सा दोस्तो, पहले एक स्वार्ती और बैमान किसम का मैं आजमी था, जो सिर्फ अपने मतलब के जो भी मेरी रिस्पॉंसिबिलिटिस थी, मेरे कर्तव थे, क्या मैं वो निभा रहा था, जो मावाप, चिन मावाप ने मुझे सोड़े से बढ़ा किया, कई बीमारीयों से बचाया होगा, मैं जाने क्या-क्या पापड़ देले होगे, मेरे अल्कोलिजम को तो जेला ही जेल मैं पिजिए object थे, मैं बीमार जिरता था मेरी सेवाय करते थे, जब मैं 2003 में बीमार जिरा या उसके पर्फ़ले भी कई बार बीमार जिरा, तो मेरे पिजिए मुझे दावा खाने ले जाते, मेरे पिजिए भी शेराभी से, मगर मैं उनसे खुननक करता था और सारा ठिकरा जो है मेरे पिताजी पर खुपता था कि इनकी वज़े से ऐसा हुआ तो इने के दिनों में कई बार मैं उनके अपमान किया मेरी जबान खराब हुई गाली गुलोच हुई और एक बार मैंने उन पर हाथ उखा दिया यह अलकोहलिजम है दोस्तों यह मेरी नईतिक्ता का अध़ कि अपने पिताजी पर मैंने हाथ उखा है उनको गाली गुलोच कि और वही पिताजी दोस्तों जब मैं बीमार गिर रहा हुग तो मेरी सेवा कर रहे है मुझे टाईलेट में बाकपम ले जा रहे और बदले में क्या दे रहा का हूँ तो अइसा वैमान और स्वारती किसम का इंसान कि जो लोगों की मदद तो ले रहा है मगर दोस्तों उसके प्रती उनके प्रती उसके मन में किसी प्रकार का कोई भाव नहीं है, कोई आभार की भाव नहीं है, कोई gratitude, कोई कृपदनता नहीं हाज तर पे पीने के मामले में पड़े ही साज जोड़के, फूड बोलके मकारी करके, टोपी पहना के लोगों से मैं पैसे लेता था मेरी तभीयत फराव है, मुझे दावा काना जाना है पहले डिमांड साव रूपे की रहे बाद में साव रूपे भी मिलने बंद हो गए तो फिर 50 और 30 और 10 और जब पैसे निकल जाते थे तो फिर मैं विजैई मुदरा में ऐसा फिल करता था देगो कैसा उसको बनाया मैंने कोई एक रेट रूप नहीं कि उस आदमी ने कि सालात में मेरी मदस की आज मैं याद करता हूँ कि एक हमारी व्यवसाई के एक मित्र थे वो बाहर गाव से पढ़ाई करके नाटपुर में आज रहते थे थे एक होस्टल में और वो भी शुरू सुरू यहने इनिशेल डेस था उनका वो अपने व्यवसाई में आने का मैं और यहार। मैं उनको वापस है नहीं करता हूँ अब वो आजमी गाव से आया हुआ झाल में रह रहा है उसके कीमत और जानता है कि पचास वाइन होता है मैं तो ऐसे पाथसाही जिन्दगी में जी रहा था जबकि मैं पूरी तरीके से बैंक्रप्ट हो चुका था पूरी तरीके से दिवा लिया हो चुका था और मुझे लगता था आपन तो कभी भी देजेंगे एक वेवड़े का सौभा हुई है वो लेना जानता है मगर देना नहीं जानता लेते वक्त तो ऐसे ख्याल रहते है उसकी कि अरे आपन तो कभी भी जिदेंगे बहुत और इसी में कर्जे करते चले जाता है तो वो वेक्ति को उस 50 रुपे की क्या महत्वा है मेरे से ज़्यादा वो जानता था एक बार बोला उसने अरे वो पैसे दिये नहीं दो बार बोला तीन बार बोला तो मेरे मुझसे एक बार निकल गया 50 रुपे दे लिए मेरे को तोक्रे क्या जा नहीं देता तेरे पैसे बार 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 और तुनने इसको उसको क्यों बताया अगर मैं वक्त तर नहीं दे रहा हूँ वो गरजमन आत्मी है तो वो इतको उसको तो बताए गाई और उसको उसमें इतको उसको बताया तो मैं उसको बोल रहा हूं कि भाई तुने बहुत बड़ा एठान कर दिया क्या जा नहीं दिता से तरीके का एक शहरादी का स्वार्थी और बायमांदी से भरा जीवन होता है त हम स्वार्था थै। पूरी तरीके से लोगों पे निरभर रहते हैं हम सब लोगों ने मेरी सेवा करनी चाहिये व्याषिशन इस प्रकार का एक डिपेंड़न जिन्दगी इस अर्ण मेरे जैसे ऑल्कॉलिक होगत है दोस्तों लेकिन दोस्तों अल्कोहालिक्स अनादिमस में आने के बाद में पहली बार जब मैंने आया जैसे ही है लेकिन ऐसे जो बड़े सेलेब्रेशं से और एक बड़े सेलेब्रेशन में सबसे बड़ा डिफ्रेंट नहीं है वह एक ग्रेटिटीट दे आभार प्रकट करने का दिन है अल्कोहालिक्स पॉनिमोर्स साल में एक बार हमको ऐसा डाया सुस्थ मंच देता हैं, कि उस दिन हम साल भर के इस सफर में उस सब लोगों को याद करें, जिनोंने भी इस नई जिंदगी के सफर में हमारे लिए कुछ किया है, मैं अपने इश्वर का अभार मान सकता हूँ, मैं एक बनाने वाले को फांडर का अभार मान सकता हूँ, वोल्टाइमरों का अभार मान सकता हूँ, अपने स्पांसर का अभार मान सकता हूँ, अपने परिवार का अभार मान सकता हूँ, तो यह जो चीजे है, यह मेरे लिए कुछ नई थी, ये एक ही एक अलगी शेली थी और ये सिखा रही थी कि अब मुझे उन सब लोगों को याद करना पड़े और जब जब मैं उन लोगों को याद करता था, तो मैंने उनके प्रती जो भी अस्टेटार किये, जो उनका मैंने शोषन किया, जो उनकी प्रतारना की, वो भी छीजे यादा थी, कि आज मैं बड़े है मेरा, मैं ग्रूप में बड़े सेलेबरेट कर रहा हूँ, कोकन ले रहा हूँ, और बस इतना बोलके निकल रहा हूँ, कि मेरा परिवार नहीं होता, तो मैं जिन्दा नहीं होता, ए नहीं होती, तो मैं जिन्दा नहीं होता, ए के को-पाउंडर नहीं होते, तो मेरी शराब दूर नहीं होती, इतना बोलकर मैं निकल जाता हूँ, मगर दोस्तों, ध आम लेना पॉसिबल नहीं होता है लेकिन उन सब लोगों के प्रति तेरे मन में वह आभार प्रकट भूना और मैं अनुभव करते हैं कि जब हम किसी व्यक्ति के प्रति आभारी होते हैं तो उसके साथ के जो छोटे मोटे गिले शिक्वे रहते हैं अगर उसके प्रति कोई खुननस पर भरा हुआ था और उनकी मरने की कामना है करता था जब ए में आया और एक ए ने मुझे ड्रेक्वर क्या होता है वो समझाया तो मुझे वो सब चीजे याद आने लगी कि पिताजी शरावी जरूर थे उन्होंने घर के हालात खराब करके रखे ते वो सब सही था लेकिन मेरे पिताजी ने मेरे लिए क्या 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 है मेरी मा ने मेरे लिए क्या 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 है वो चीजे भी याद आती थी और उसकी वज़े से मेरे मन में जब आभार रहता था उनके प्रती तो उनके प्रती जो खुननस और घुस्टा था वो करी तो भी दूर हो जाता था तो आज भी हम यह देख सकते हैं कि जिस भी व्यक्ति के प्रती हमारे मन में अगर गुपता है, कुन्नस है, चिड है, यदि हम उस व्यक्ति की हमारे लिए क्या उपयोगिता है, उस व्यक्ति ने जाने अंजाने में ही सही क्या हमारे लिए किया होगा, अगर यह याद हम करते ह तो उस व्यक्ति के प्रति पुन्नस की जो भावना है वो कई तो भी गायब हो जाए तो हमेशा यही तिकाती है दोस्तों कि मैं ऐसा अलकॉलिक हूँ जो रिजेंजमेंट से भरा हुआ है और यह एक मेरी आत्मिक बिमारी है कि कोई अगर मेरा गलत भी करता है तो मेरे अच्छे के लिए उसने कुछ प्रेया होगा इस सोच के अगर मैं जीता हूँ तो मेरे मन में रिजेंजमेंट के भाव, फुन्नस के भाव साहर से में तो ये जो आभार मानने की जो प्रकिरिया है मेरी जिन्दगी में एमें आने के बाद में शुरू हुई तो, शुरू में ये भूज उबानी थी, साल में एक बार खड़े हो जाओ, बड़े सेलेबरेशन के वक, और फिर वही रटा-रटाया, अपना अलकोहॉलियम पेलो, फिर रिकवरी बता दो, और फिर आखरी में सब के लिए आभार, और मेरा काम खतम, मगर अलकोहॉलिक सेनानीमस में सिखाया, कि ये जो मेरा ग्रेटिटूड है, ये कहीं तो भी सिर्फ भूज वानी होना नहीं चाहिए, ये कृती में होना चाहिए, अगर मेरे पहले आयोए नहीं खर्चा किया होता, अपना त्याग नहीं किया होता, तो मेरे दरवाजी तक भूप्त में ये मेसेज नहीं आया रहता, ये जो जान बचाने का मेसेज मेरे दरवाजी तक आया है, तो ये किसी सरकारी योजना के साथ नहीं आया, ये मेरे जैसे अलकोहॉलिक लोगों न अपना समय खर्च किया है, अपना धन खर्च किया है, अपना टैलेंट किया है, फिर बिल डबलू और डॉक्टर बाउ भी नहीं, उसके बाद मेरे आसपास में रहने वाले मेरे पहले आयोगे ओल्टाइम और उने भी यह सारी चीजे अपना सेक्रिफाइस किया है, मेरी जान के लिए, एको जिन्दा रखनी के लिए, तब जाके मुफ्त में ये मैसेज मेरे तक आया है, तो अगर इन लोगों ने ये सारी चीजे नहीं की होती, इनकी शराब बंद हो गई, तो ये भी मुझबानी आभार मान के सुप बैट गय रहे थे, कि अपना परिवार देखना है और अपनी जिन्दगी को एंजोई करना है, तो मेरे जीसा फ् definitions शराब आज जिन्दा नहीं होता, तो सही माएने में अगर एक प्रती मुझे आभार मनना है, एक प्रती नहीं, फर उस व्यक्ती के प्रती जिसने मेरी जिन्दगी में अपना युगदान दिया है, तो ये जो पालिया है और यह सब कुछ अगर आपको बचा के रखना है तो एका प्रोग्राम ही कहता है कि मुझे जिन्दा रहना है मुझे सोबर रहना है तो यह जो मैसेज है यह मुझे अन्य सप्रिंग अलकॉनली तक लेके जाना पड़ेगा एक फिरित शराबी के लिए किया रहा कोई और सोबर हो जाने के बाद में वो हमेशा सेवा के नाम से ना ही कहते रहे हजार बहाने होते हैं हर इंसान के पास में बहाने हैं दोस्तों कि कोई बोलेंगा कि घरे लू जिम्मेदारी है कोई बोलेंगा काम नंदी की जिम्मेदारी है किसी और के पास कोई और बहाना हो सकता लेकिन हम मैं से हर इंसान ने अगर ऐसे ही बहाने बाजी कर रही तो फिर एका मैसेज कैसे कैरी होगा फिर शरागी तक एक ऐसे पोछेगी और जब तक ए में नया भून नहीं आएगा पेज ब्लड नहीं आएगा ए जिन्दा नहीं रह पाएगा ज़ि नए लोगों को मैसेज दिना ही बन हो गया तो हम पुराने लोग इस मिटिंग हाल में कितने दिन तक बैठेंगे एक दिन ऐसा आएंगा जि हम लोग वूब जाएंगे हमको लगेगा कि क्या यार हमी लोग आते हैं बैठते हैं हम इस उधारन के तौर तो भी ले सकते कि मान लीजिए किसी शेत्र मे कोई गुरूप खुला है और पुरानी ही लोग उस गुरूप में बैठ कर मिटिंग के दिन आते हैं अनुबाव शेयर करते हैं और चले जाते हैं वो इस मैसेज को करने की कोशिश नहीं करते वो जंजागरन पियाय वर्थ करने की कोशिश नहीं करते एक फिरित शिराबी को मिटिंग तक लाने की अगर कोशिश नहीं कर तो एक दिन वो बोर्डम से घिर जाएं और फिर जिरे जिरे आरे क्या उस मिटिंग में वही वही चलता है क्या रोज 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 जाना क्या मिटिंग करना और एक दिन ऐसा आ सकता है कि एक एक आदमी उस मिटिंग में जाना ब अगर गुरुप का मकतद है, तो वो मेरा भी मकतद होता है, क्युकि मैं उक्रूप का मेंबर हूँ, मेरे से ही गुरुप बना है, तो ये काम मेरा दाइत हुई, मेरे जिम्मेदारी है, और ये जो भी मैं कर रहा हूँ या करूंगा तो ये gratitude की भावना से होना चाहिए इसमें किसी प्रकार का अहंकार नहीं आना चाहिए कि यार मैंने इतना काम किया, मैंने इतने लोगों को message दिया मेरी वज़े से इतने लोग सोबर हो गए और फिर नया आहंकार कि मैं जिसकों में message देता हूँ वो तो सोबर ही हो जाता इस इलाके में मैंने group कोला, मैंने लोगों को सोबर किया, मैंने intergroup बनाया, मैंने ये बनाया तो हम इस अलगी दुनिया में चेले जाते हैं जिसमें कोई gratitude नहीं होता कहीं सोबी हम वाद विवाद में पड़ दे जाते हैं, हमारी आत्मशान्ती भण होने लगी तो सही माहने में gratitude जो A के प्रती है, वो सेवा के माध्यम से होता है और वो जो सेवा है दोस्तों, वो अनामिक तरीगे से और निस्वार भावना से होनी चाहिए ये भी A में ही आकर सिखने को दे शुरू में मेरी जो सर्विस थी, आज मैं बोल सकता हूँ कि वो इतनी पवित्रा नहीं थी, क्योंकि 12 कदमों पे मेरा काम नहीं हुआ था मैं खुद चरित्रे के दोस्तों से भरा हुआ था और उसी की वज़े से फिर गूरूप में, फेलोशिप में डॉमिनेटिंग करना, मेरे हिसाब से होना चाहिए, मैं जैसा चाहता हूँ वैसा होना चाहिए, लोग कर रहे तो वो गलत कर रहे और फिर उसमें फिर लोगों की मिनमेक निकालना, ओल्टाइमरों से उलजना, तो ये सारी चीज़े मेरे साथ में हो रहे और जिसकी वज़े से सेवा का जो असली पाइदा मिलना चाहिए, एक संतुष की, आत्मों संतुष की जो होनी चाहिए, वो मिली नहीं रही थी, प्रविस्तों मैं कर रहा हूँ, लेकिन वो सही तरीके से ग्रेटिटूड नहीं हो रहा हूँ, मैं भूल रहा हूँ कि मैं भगवान नहीं हूँ, मैं एक को नहीं चला रहा, एक को चलाना मेरे बसकी बात नहीं है, मेरा काम है मैं भगवान का ब्लेजा हुआ बंदा हूँ, भगवान ने जो जिम्मेदारी मुझे दी है, उतनी ही मुझे निवानी है, एक मेरी जिन्दगी का उपयोग हो, सदूपयोग हो, यह इस मौका इश्वर में दिया है, और उसी के हिसाब से अपने ग्रैटिटूट के तौरपे, कि यह ने मेरी जान बचाई है, और इसलिए नतिजा था, कि अच्छी सर्विस, एक्टिव सर्विस करने के बाद भी मेरे मन में संतुष्की नहीं थी, ए में आने के बाद भी लोगों से मेरे तम्मन करापते, ओल्टाइम और उसे उलज रहा हूँ, नियूकमर को कुछ बोड़ रहा हूँ, तो सर्विस तो हम करते हैं दोस्तों, लेकिन कई बार सर्विस करनी का जो तरीका है हमारा, वो गलत हो जाने की वज़े से, फिर उसके लाव हमको नहीं मिल, जबकि आज मैं इन 17 सलों के अनुभों के आधार पर बोल सकता हूँ, कि जब हम एकी सर्विस, निस्वार भावते, और अनामिस तरीके से, जब मैं पूरी तरीके से, निस्वार भावते, बगेर किसी अप्यक्षा के ये काम करता हूँ, और सिर्फ और सिर्फ ग्रैटिटूट की वावना से, आभार की वावना से, तो दोस्तों, उसके जो खायदे मिलते हैं हमको, वो हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं, और ह आज मुझे कैसा अंदर से महतुस हो रहा है, एक उप्योगी होने की भावना, दुनिया ने जिसको एट समय में निरुप्योगी घोशित कर दिया था, यो जिले, कि ये आदमी कोई कामका नहीं है, परिवार वालों ने भी आकिर में बोल दिया था, कि ये आदमी अब कल मरे आज मर जाए, लेकिन भगवान ने और ए ने मुझे उप्योगी बनाया, इश्वर ने मेरे अंदर में वो शक्ति डाली है दोस्तों, कि जो एट ड़क्टर के पास नहीं है, जो एट पास नहीं है, जो किसी धरन गुरू के पास नहीं है, लेकिन इश्वर ने वो पावर मेर अंदर में डाला है, कि मेरे अनुवों से पिड़ित शराभी प्रवावित होके शराब से दूर हो सकता है, उसके जान बत सकती है, उसके परिवार वालों की जान बत सकती है, तो मुझे जो इश्वर ने काम सुपा है, उसना ही करूँ, तो यह चीज दोस्तों ए में आने के मेरे जीवन का मकसद क्या होना चाहिए और मैंने किस तरीके से उस जिन्देगी को जीना चाहिए अगर मैं एक अध्यात्मिक रास्ते पर चलता हूँ तो मेरी बहुतिक तरक्षी भी मेरे पीछे-पीछे आती है इन 17 सालों में आज में इस बात को अनुभव किया हूँ ए में आने के बाद में भी मेरी आर्थिक परस्तिती बड़ी करापती दोस्तों और कई साल तक रही मेरा काम दन्दा ठीक होने में बहुत समय लगा बड़ी मुश्किल से 2 साल के बाद चादी हो गई तो आर्थिक इस्तिती का मेरा बढ़ा खराब रहा लेकिन यहा पहले आयोए ल नहीं तो यहां बताया जाता है कि भी गोर्फुलो विड़े चलो दिरे दिरे सब ठीक होने वाला है आज मैं देखता हूँ वो ऑन्याम काम में आया मैंने अपने आपको एमे लगा कर बनाये रखा निरंकर मैं जब से एमे आया हूं तब से निरंकर एके टच में हूँ पहल कि तरीके से निझवार भाव से होनी चाहिए अनामिक होनी चाहिए को अर्फनी चाहिए एक अच्छा शब्द करना और एक्रासे काम करना मेरे अगर बाय हाठ से मैं की मदद करता हूँ तौर मेरे निया अगर कंत्रों को मैं हम निर्वर रखती। दूसरां से उसमें कोई लिस्थवार धाउं नहीं होता सेवा का तरीका है, वो हमें गलत राख्त पे ले जाता है, और फिर वो हमारे unity में दरारे पैदा होती है, हमारे आत्मश्चन्ती उसमें खराब होती है, यह सारी चीजे एने सिखने को मिलें, आज दोस्तों एने काम करने वाले लोगों की बहुत कमी है, और जिस तरीके से alcoholic anonymous का जो message है, वो फैलना चाहिए, आज भी बहुत जगर तक नहीं फैला है, एक आकड़ा विजबीश में आता है, कि भारत में आज कितने लोग सोबर है, तो कोई कहता है कि 25,000, कोई कहता है C,000, कोई कहता है 50,000, 50,000 की उपर में तो मैंने अभी तक सुना नहीं, अब सवा सो करो लोगों के देश में, नजाने अंगीनत क्रोरों लोग शरावी होगी, और उसमें भी हमारी अगर रिकोरी हम देखते हैं, तो सिर्फ 55,000, वो भी कोई परफेक्ट आकड़ा नहीं, तो आज बहुत कुछ हमको सबको मिलकर काम करने के आउशकता है, और इसलिए ये मेरे से ज हमेशा अगर मैं बहाने करूँगा, ना ही कहूँगा, तो फिर एक काम बढ़ेगा पैसा, आज दोस्तों, मुझे अगर अपने आपको जिन्दा रखना है, और नहीं आने वाली पीडियों के लिए भी अलकॉलिक पनानिमोस को अगर जीवित रखना है, चायद हो सकता है मेर मेरे लिए दुसरे लोग करें, दुसरे लोगों नहीं कर लिया है, बहुत कुछ करी रहे, अब जिम्मेदाने मेरी है, कि मैं कब तक सिर्फ मुझेबानी आभारादा करते रहूँगा, कि मेरा बढ़े आ गया, चाय अनलाइन करू या फिजिकल करू, तो खड़े हो गए डा बात है, ना नहीं आने वाली पीडियों के लिए अच्छी बात है, और इसलिए दोस्तों, A.N.A. सिखाया है कि ये जो मेरा ग्रैटिटूड है, ये तहीं तो भी कृती में होना चाहिए, ये ग्रैटिटूड इन एक्शन होना चाहिए, मैं जिस भी हालात में हूँ, जैसी परस्तितियों में, ग्रूप, जैसा भी मुझे होता है, कई प्रकार A.N.A. में सिवा से बताए गए, मैं पद लेके भी सर्विस दे सकता हूँ, और बगेर पद के भी सर्विस दे सकता हूँ, किसी ग्रूप का अगर मेंबर हूँ, तो हर साल रोटेट होने वाली कमिटी बन मुझे भी कही तो भी जिम्मेदर ही लेनी चाहिए, कभी मैं ट्रेजरर बन जाओ, कभी किया चेर्मन बन जाओ, कभी गुरूप का सेक्रेटरी बन जाओ, और अगर मैं नहीं पद ले सकता हूँ, तो बगेर पस्के भी हम अपने ग्रूप में सेवा का काम कर सकते हैं, कई ल पसलब है कि मुझे भी मिटिंग में आना पड़ेगा, कई लोग जैसा मैंने भी बताया कि जब मैं पहली दिन मिटिंग की, तो मिटिंग खतम होने के बाद में जब हम चाय के एड़े पे गए, तो कुछ लोगोंने मुझे गले लगाया, कुछ लोगोंने मेरी पीट पे मिलाया, और बोले यार आते रो, हमारा अच्छा हुआ, तो जब मैं मिटिंग में जाता हूँ, तो क्या मैं देखता हूँ कोई नए आदमी आया है, क्या मैं उसके पास जाता हूँ, उसके बात करता हूँ, कभी-कभी हमको आदत होती है कि नए आदमी का बहुत ज़्यादा दिमाग खराफ कर डालते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन कम से कम हम उससे मिल तो सकते हैं, उससे हाथ को मिला सकते हैं, उसको मोटिवेट को कर सकते हैं, बहुत सारे लोग sponsorship देते हैं, ये भी एक service है दो, कई लोगों को program के बारे में समझ नहीं होती, कोई बारा कर समझना चाहता है, किसी को initial days में alcohol के दूर रहने के लिए sponsorship लगती है, ये सारे सेवा के प्रकार है, आगे instructor service है, अगर हम group के chairman है, हम बात में IGR बन सकते हैं, हम intergroup chairman बन सकते हैं, अगर और सार सेवा का मौका मिलता है, हमारे पास समय है, तो हम delegate बन सकते हैं, हम GSO में trust की बन सकत है, ये सारे सेवा के जो पद है दोस्तों, ये इसमें हम जो service देते हैं, तो उसका आखिर में रिष्टा gratitude से ही है, सारे जो काम हम करते हैं, कोई अधिकार पाने के लिए नहीं करते हैं, या किसी के अधिकार जताने के लिए, रॉब जमाने के लिए नहीं करते हैं, या किसी क को विश्ववात करके ćवा के लिए चुनाया आधेश देने के लिए या हुकूमत कि लाने के लिए तो सर्विस करते व monkey left वहमेशाहन हुनी चाहिए कि मैं एक कि जो सर्विस दे हुरे रहू एमें जो कि इनवर्मेंट दे रहू वह आभर के मातध्येंग्स तो अपने होम ग्रूप में मुझे चेर्मेन बनने का मौका मिला और उस चेर्मेंशिप ने अगले तिन सो पैसे दिन मुझे सोबर रखने का काम सर्विस कीप में सोबर जो कहते हैं कि सेवा हमको सोबर रहने में मदद करती है उसका मैं उधारन हूँ शे महिने में ही मुझे चेर्मेंशिप मिल गई थी और कैसे मेरा पहला साल निकल गया पता नहीं चला उसके बाद मेरा अंसर है कि मिटिंग में इन्वाल रहा कर दो हजार बारा में हमने अपने इलाके में इंटरोप बनाए उसमें नए ग्रूपों के लिए काम करना आज पाज ग्रूप से वह सतरा ग्रूप हो गए और कई तो भी सब मिल जूल के हम काम करते हैं तो जब यह सब हम देखते हैं तो दोस्तो एक स्टिस्क्शन मिलता है एक उपयोगी होने की भावना अंदर आती है कि इश्वर मैं एक जमाने में बिलकुल निरूपयोगी इंसान था योजलेस इंसान था तो उन्हें सामका बनाया है तो आज कहीं तो भी यह जो ग्रेटिटूड है यह ग्रेटिटूड रोज के रोज मुझे अदा करना पड़ कि एक ही दिन में मैंने 3-4-4 इस्तिकर मिटिंग लोग कहते थे कि जिसनी लोगों ने मिटिंग नहीं कियो होंगी उतनी शेश्वराज ने इस्तिकर मिटिंग और मैंने कभी से ना नहीं बोला क्योंकि वो कुरोनाकार लागडाउन का पिरट था मैं भी ठाली ही रहता था का और मैं पता हुआ हूँ तभी एक लिए ना मेरे मूँसे निकलता है वरना एक के बारे में कभी भी मैं नहीं करता हूँ तो यह मुझे सिखने को कहां से मिला अल्कॉलिक पर अनॉनिमस पे ऐसा नहीं होगा कि मैं पिछले आगे दस साल पास साल अभी सेवा दे दिया अब मै अगर मैं अपने परिवार का आभार मान रहा है अगर मैं आभार मानने से काम नहीं चलेगा आज मुझे कई तो भी जो उनको मैंने सताया रूलाया तरबाया तो तीन फिर दोबारा उनको न देखने से हुआ जितना भी हो सकता है पैसे उनके चेरे खिलते रहे खिले रहे तो ये सारा जो चेंज है दोस्तों ये ए ने सिखाया है कि एक तो हमें आभारी रहना जरूरी है हर उस वेक्ति का इश्वर का जिसने भी इस नई जिन्दगी में हमको मदद की है लेकिन ये जो आभार है ये जो ग्रेटिटूड है सिर्फ मुझ अवानी ना रहे ये आभार हम हमेशा कुरती में होना चाहिए और तभी दोस्तों उसके फाइदे भी मेरे नीजी जिन्दगी में होजे तो जो भी मेरे अनुवावी सिखे पर खा मैंने रखने की कोशिश की आप लोगों सुन लिया बहुत-बहुत धन्यवाद फिर एक बार मेरे 17 प्रॉपर डेपर जो म हाँ